हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आज जो देखेंगे न्यूज़पेपर के माध्यम से यूनिवर्सिटी ने नई काउंसलिंग डेट के बारे में जो है क्या बताया इसमें। फ्रेंड्स, आपको अभी इसी वीडियो में मैं आपको न्यूज़पेपर दिखाऊंगा, आपको इसके बारे में फुल आपको जानकारी दी गई है नई काउंसलिंग डेट के बारे में। ये जो है आपकी एक जून जो है पहले काउंसलिंग डेट घोषित की गई थी, लेकिन ये किसी कारण के चलते ये जो है कैंसिल इसको कर दिया गया। देखिए इसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट की प्रॉब्लम ये है, यहाँ पे जो है उनका मार्क्स देखिए 250 आ रहा है, 260 आ रहा है, लेकिन फिर भी इनका जो है रैंक कार्ड वो जो है ब्लैंक आ रहा है। देखिए ये जो आपकी ये समस्या थी, ये यूनिवर्सिटी के द्वारा जो इसका समाधान कर दिया गया है। इनको लग रहा था कि हमारा एडमिशन होगा या नहीं होगा, तो जिसका ब्लैंक जो है रैंक कार्ड आ रहा है तो उनका एडमिशन बिल्कुल निश्चित होगा। आप केवल जो है अभी मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से, आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, आपका रैंक कार्ड जो है निकल के आ जाएगा। देखिए यहाँ पे एक मेरा सुझाव है सभी स्टूडेंट को, देखिए जिनका कि टॉप रैंक है और जिनका टॉप रैंक नहीं है उनके लिए भी देखिए, जो कि आप एक प्रॉब्लम जो है या आप किसी कन्फ्यूजन के चलते आप उसको जो फॉलो नहीं करते और आपको इस कारण से प्राइवेट कॉलेज ही मिलता है, गवर्नमेंट कॉलेज जो है आपका नहीं मिल पाता। तो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी अभी भी मैं वीडियो डालूँ उसमें जो है लगभग 50% स्टूडेंट की ये कमेंट आती है कि एडमिशन के टाइम पे जो है कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगता है या काउंसलिंग के टाइम पे कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगता है। तो ये देखिए अभी बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन है। ये कन्फ्यूजन क्यों है? देखिए फ्रेंड्स, ये कमी आपकी है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी वीडियो है अलग अलग चैनल के द्वारा जो है चैनल इस पे यूट्यूब पे अपलोड की गई है, लेकिन आपने एक या दो वीडियो अच्छे से नहीं देखी, नहीं तो आपको बिल्कुल ये क्लियर हो जाता कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए एडमिशन के समय और आपको काउंसलिंग के समय। देखिए आप अभी भी आपके पास समय है, आप एक या दो वीडियो अच्छे से देखिए, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा डॉक्यूमेंट्स के बारे में। बिल्कुल देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता है एक जून जो काउंसलिंग डेट ये घोषित की गई थी ये कैंसिल हो चुकी है। बहुत सारे स्टूडेंट के लिए खुशखबरी भी है, क्योंकि अगर आपकी एक जून से काउंसलिंग स्टार्ट होती तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कि फर्स्ट फेज में काउंसलिंग होनी थी लेकिन फाइनल रिजल्ट नहीं आया, तो आपकी काउंसलिंग क्या होती, रुक जाती और आपको केवल जो है प्राइवेट कॉलेज मिल पाता, गवर्नमेंट कॉलेज से आप हो जाते बाहर। देखिए अब जो है आपके पास सब आपको समय मिल गया, तब तक जो है आपका फाइनल रिजल्ट जो है आपका आ जाएगा, तो आप जो है फर्स्ट फेज में ही आप काउंसलिंग करा लोगे। इसमें देखिए आज जो न्यूज़पेपर है, देखिए यहाँ पे बरेली का ये न्यूज़पेपर है, देखिए इसमें जो है एक जून 2019 इसमें देखिए इसके बारे में क्या बताया यहाँ पे काउंसलिंग के बारे में, एक जून से नहीं होगी काउंसलिंग। तो देखिए ये बिल्कुल आपका जो डाउट था कि एक जून से होगी या नहीं होगी, तो ये क्लियर हो चुका है इसमें। और देखिए इसके बारे में आगे क्या बताया, देखिए विद्यालय पूरी नहीं कर सका तैयारी, अब चरण वा, जो वार है वेबसाइट पर मिलेगी इसकी जानकारी। देखिए अभी तक जो है काउंसलिंग की जो आपकी ये अलग अलग फेस में आपकी काउंसलिंग होनी थी, तो ये अभी तैयारी यूनिवर्सिटी के द्वारा नहीं हुई है। तो अभी जो है।
इसे तो छः से सात दिन का और समय लग जाएगा इसमें इसको तैयार करने में, जो इसकी पूरी काउंसलिंग की जो भी इसमें तैयारी इसको यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है इसमें करनी है। इसके बाद जो है आगे यहाँ पे बता है, देखिए टला फैसला यहाँ पे। इसके बाद देखिए तैयारी नहीं पूरी नहीं होने पर जो है रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने जो है टाली काउंसलिंग। तो देखिए अब आपको एक जून से काउंसलिंग नहीं होगी, ये आपकी मान लीजिए कम से कम मेरे हिसाब से तो इसमें जो है पाँच से छः दिन का जो है समय इसमें लग जाएगा आपकी काउंसलिंग में। फिर भी आप जो है अपने डॉक्यूमेंट्स जो है तैयार रखें। देखिए इसके बाद आगे प्रदेश भर के यहाँ पे चौबीस सौ इकतीस यहाँ पे जो है कॉलेजों में दो लाख से अधिक सीटों पर होनी है काउंसलिंग। तो देखिए यहाँ पे जो बताया लगभग कितनी सीटें हैं, दो लाख से भी जो है ज़्यादा इसमें सीटें हैं। तो आपकी जो काउंसलिंग होनी है दो लाख से ज़्यादा सीटों पे होनी है। स्टूडेंट की जो संख्या है वो लगभग साढ़े पाँच लाख के आसपास अभी भी है। तो देखिए इस पे जो है कंपटीशन भी होना है। देखिए यहाँ पे जो है एमजेपी रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने एक जून से प्रस्तावित यूपी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा की काउंसलिंग प्रक्रिया जो है वो टाल दी। अब जो है एक जून से नहीं होगी, इसका जो है लगभग पाँच से छः दिन के अंदर ही जो इसका पूरा शेड्यूल आ जाएगा। इसमें ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि काउंसलिंग के हर चरण की जो जानकारी है वेबसाइट पर उपलब्ध कराने का दावा विश्वविद्यालय ने किया था, लेकिन उसकी तैयारी अभी पूरी नहीं हो पाई। इसमें देखिए प्रवेश परीक्षा समन्वय जो प्रोफेसर है बी आर कुकरैती ने बताया कि रैंक कार्ड जो जारी करते समय एक जून से संभावित काउंसलिंग का जो तिथि जारी की थी, ऑनलाइन काउंसलिंग में अभ्यर्थी को परेशानी न हो, इसीलिए इसीलिए प्रक्रिया के हर चरण की जानकारी जो है वेबसाइट पर उपलब्ध कराने का प्रयास किया जा रहा है। अभी भी देखिए हर चरण की सूची तैयार की जा रही है। देखिए किस प्रकार से आपकी जो काउंसलिंग अलग अलग डेट में होनी है। देखिए इसमें इसके बाद इसमें अभ्यर्थी को काउंसलिंग के किस चरण में क्या करना है यह पता जो है चल जाएगा इसमें। इसके बाद आवेदन में कोई कमी नहीं रहने से परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। इसके चलते ही फिलहाल जो है काउंसलिंग टाली गई। इसीलिए जैसे ही यह तैयारी पूरी हो जाएगी तो वेबसाइट पर जो है नई तारीख अपलोड कर दी जाएगी। फ्रेंड्स मेरे हिसाब से जो है पाँच छः दिन के अंदर ही जो है ये काउंसलिंग डेट आपकी आ जाएगी और स्टार्ट भी हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए आगे दो लाख से अधिक सीटों पर काउंसलिंग होनी है। प्रदेश भर के बीएड के चौबीस सौ इकतालीस कॉलेज है, इसमें करीब दो लाख से अधिक इसमें सीट है। इस बार जो सीट के मुकाबले से दो गुने से अधिक अभ्यर्थी है। अनुमान है कि काउंसलिंग में सरकारी और सहायता प्राप्त कॉलेज की जो सीटें हैं, सीटों को लेकर जो है मारामारी इसमें रहेगी इसमें। फ्रेंड्स और देखिए आप ये मत सोचना कि आपकी काउंसलिंग जो है जल्दी नहीं होगी। तो देखिए देखिए आपकी पाँच से छः दिन के अंदर ही जो काउंसलिंग डेट जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। देखिए आपको भी पता है, देखिए आपकी जो एग्ज़ाम डेट थी, उसके बाद आपकी जो रैंक कार्ड जो जारी होना था, उसके बाद जो आपका मार्क्स जारी करना था, ये आपकी डेट जो है वो भी हटाई गई। तो देखिए आप ये मत सोचे कि आपकी जो काउंसलिंग डेट है वो हटा दी गई तो अचानक से ही जो है ये स्टार्ट कर दी जाएगी। तो आप बिल्कुल पूरा का पूरा तैयार रहे फ्रेंड्स, आप अपने डॉक्यूमेंट जो है आप अपने पूरे तैयार रखें।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है टॉप रैंक वालों के लिए मेरा सुझाव क्या, देखिए यहाँ पे आपकी जो मानो फर्स्ट फेज में आपकी काउंसलिंग होगी या सेकंड फेज में आपकी काउंसलिंग होगी, देखिए आप ऐसी गलती मत करना कि आप यहाँ पे एक या दो गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस करें, ऐसा मत करना। यहाँ पे आप यहाँ पे लगभग छः से सात जो है गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस करें, तब जाके आपका जो है अच्छे से गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगा। अगर आप ऐसी गलती कर देते, यहाँ पे एक या दो गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस करते हैं, तो आपको जो है इससे गवर्नमेंट कॉलेज से बाहर होना पड़ सकता है और आप, आपको जो है फिर केवल बाद में आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। देखिए साथ ही साथ अब जब आप जो है सात से आठ गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस करेंगे, साथ ही साथ लास्ट में एक प्राइवेट कॉलेज भी आप चॉइस कर देना। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका देखिए एक गवर्नमेंट कॉलेज आपने चॉइस किया, उसके बाद आप प्राइवेट कॉलेज चॉइस नहीं करते, तो आपका देखिए यहाँ पे आपका गवर्नमेंट कॉलेज हो जाता कैंसिल और यहाँ पे आपको प्राइवेट कॉलेज भी नहीं मिल पाता। वो आपको जो है बाद में जब आपकी काउंसलिंग बाद में होती तब जाके आपको प्राइवेट कॉलेज भी मिल पाता है। तो आप ऐसी गलती ना करें, स्टार्टिंग में ही गवर्नमेंट कॉलेज भी आप चॉइस करें, साथ ही साथ एक प्राइवेट कॉलेज भी आप चॉइस कर दे। देखिए और फ्रेंड्स यहाँ पे जिनका कि जो है कम मार्क्स है, तो आप देखिए यहाँ पे मेरा सुझाव क्या आपके लिए, अगर आपके यहाँ पे बीएड के एंट्रेंस में कम मार्क्स है लेकिन आपका एकेडमिक देखिए बहुत ही अच्छा है, अस्सी परसेंट है आपका टेंथ ट्वेल्थ आपका ग्रेजुएशन में आपका सत्तर है या आपका साठ है, तो आपके लिए देखिए बेस्ट क्या रहेगा, आपके लिए रहेगा बीटीसी बेस्ट है। देखिए आपका वहाँ पे हो सकता है कि आपका वहाँ पे गवर्नमेंट सीट पे आ जाए, यहाँ पे आपको जो है आपको फीस पे करनी पड़े आपको जो है इक्यावन हज़ार, आपको ये चालीस हज़ार। अगर देखिए आपका जो है रैंक अच्छा नहीं है और आपका सौ परसेंट देखिए ये है कि अब मुझे जो है बीएड ही करना है, तो आपके लिए देखिए मार्क्स भी नहीं आपके पास सत्तर मार्क्स है, अस्सी मार्क्स है, तो आपके लिए एक सुझाव है, अभी किसी प्राइवेट कॉलेज में जाके बात करें, वहाँ पे जब भी आपकी जो सीट है वो खाली होगी तो आपको सौ परसेंट उस पर जो है जो है काउंसलिंग करा के आपको जो है उसमें सीट दे दी जाएगी। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट का ये कमेंट है कि उसमें जो है क्या सब प्राइवेट कॉलेज के लिए भी काउंसलिंग जरूरी है, तो देखिए सभी के लिए ज़रूरी है, चाहे आपकी गवर्नमेंट सीट हो चाहे आपकी प्राइवेट सीट हो, सभी के लिए काउंसलिंग जरूरी होती है इसमें। फ्रेंड्स अब आगे मैं आपको बताऊंगा कि ये जो आपका जो ब्लैंक कार्ड था इसके बारे में देखिए यहाँ पे जिनका जो है कुमारी स्मृति पांडे जी है, इसमें जो इनका फर्स्ट देखिए पेपर में इनका एक सौ सत्ताईस था, सेकंड में आप इनका एक सौ नौ था, कुल मिला के इनका जो मार्क्स आया वो आया था इनका दो सौ छत्तीस। देखिए इनके साथ हुआ क्या, देखिए इनका मार्क्स तो आ गया था लेकिन इनका जो है रैंक कार्ड वो जो है ब्लैंक आ रहा, तो इनका देखिए फर्स्ट फेज में काउंसलिंग इनकी होनी और सौ परसेंट इनको गवर्नमेंट, इनका जो देखिए यहाँ पे रैंक कार्ड था किस प्रकार से इनका ब्लैंक आ रहा था, देखिए ना तो इनका नाम आ रहा है ना फादर का मदर का, देखिए कैटेगरी और इनका वेटेज आपका जो है टोटल मार्क्स कुछ नहीं आ रहा था इनका, ये मान लीजिए ब्लैंक आ रहा था। देखिए अब इन्होंने मुझे जो है सेंड किया, उसके बाद मैंने जो न्यूज़पेपर के माध्यम से देखा उसमें ये बताता है कि ये स्टूडेंट की कमी नहीं है, ये ऊपर से ही कमी आ रही है, तभी ये जो है आपका कुछ समय के बाद ये निकल जाएगा, तो मैंने इनको बताया और इनका जो है निकल भी गया बाद में। देखिए फ्रेंड्स, अभी भी आपका जो है रैंक कार्ड जो है खाली शो कर रहा है, तो सबसे पहले आप जो है यूनिवर्सिटी के हेल्पलाइन नंबर पे जो है बात करें, वहाँ पे आपका बिल्कुल सॉल्यूशन हो जाएगा। देखिए आप अगर आपको मान लीजिए कोई प्रॉब्लम होती है किसी भी तरह की, तो आप क्या करते हैं उसको मतलब उसका सॉल्यूशन नहीं करते, देखते नहीं, आप बस देखते हैं वीडियो देख लिया छुट्टी, आप कमेंट कर दिया छुट्टी। लेकिन आपको पता हेल्पलाइन नंबर तो आप भी ले सकते हैं वहाँ से। देखिए आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाए, वहाँ से आप उठाए उसको और तुरंत आप जो है इसकी कंप्लेन करें। देखिए यूनिवर्सिटी ने बोला भी था कि हमारे पास कंप्लेन इसको लेके ब्लैंक को लेके नहीं आई, अगर हमारे पास कोई भी समस्या आती है तो तुरंत अगले दिन उसको जो है न्यूज़पेपर के माध्यम से उसको निकाल दिया जाता है। देखिए अगर आपकी कोई भी समस्या होती है तो आप उस पर जो एक्शन लेते हैं, आप हेल्पलाइन नंबर पे आपने बात की तो आपका बिल्कुल उसमें निवारण किया जाएगा। देखिए यूनिवर्सिटी ने इस पे क्या बताया था, देखिए यहाँ पे ये जो समस्या थी खाली रैंक कार्ड की, ये किस लिए थी। देखिए विश्वविद्यालय की वेबसाइट क्रैश, बाधित रही सेवाएं। देखिए ये जो सेवाएं थी ये इसीलिए आपकी रैंक कार्ड शो नहीं कर रही थी क्योंकि ये जो है ज़्यादा इस पर ट्रैफिक आ गया था साइट पे, इसीलिए जो है उस पर रैंक कार्ड सभी का नहीं निकल पाया था एकदम उसमें। देखिए देखिए यहाँ पे बीएड की रैंकिंग जारी होने के बाद हो गई ओवरलोड, दिन भर जो है परेशान हुए छात्र। देखिए अभी भी अगर किसी का खाली रैंक कार्ड है तो आप जो है हेल्पलाइन नंबर पे बात करें, आपका 100% आपका जो है सॉल्यूशन होगा, बिल्कुल भी आप टेंशन ना ले, आपका एडमिशन होगा। देखिए अगर आप नहीं आप उनको जो है कंप्लेन करोगे तो हो सकता है कि आपका जो काउंसलिंग डेट है वो आपका निकल जाए और आपका जो है खाली रैंक कार्ड ही आपका रहे और आपका एडमिशन तब आपका नहीं होगा। देखिए आपका बिल्कुल भी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक सुझाव हो रहा है, देखिए आपका जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स जो है यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया जाता है, देखिए आपका जैसे एडमिट कार्ड था तो आपका निकला तो उसको आप सेफ रखिए अपने पास। उसके बाद देखिए आपका जो मार्क्स आया था उसको भी आप सेफ रखिए। उसके बाद जो है आपका रैंक कार्ड आया आप उसको भी सेफ रखिए। इसके बाद जो है आपकी काउंसलिंग जो डेट आएगी उसको भी आपको जो है सेफ रखना है अपने पास। ये पूरा का पूरा देखिए एडमिशन के समय जो है इनकी ज़रूरत होती है तो आप इनको अपने पास सेफ रखिए फ्रेंड्स। ऐसा ना हो कि आप इनको जो है आप ना निकालो तो बिल्कुल आपको देखिए इस इनके जो है अलावा जो है प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप ये नहीं निकालोगे। देखिए यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको जो है काउंसलिंग के समय मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये वीडियो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दी। आपको एडमिशन के टाइम पे बता देता हूँ। देखिए आपको एडमिशन के समय क्या लगता है आपका, देखिए यहाँ पे आपका जो है टीसी, आपका जो सीसी है और आपका जो हेल्थ सर्टिफिकेट है यहाँ पे आपका, तो ये जो आपके डॉक्यूमेंट्स थे यहाँ पे आपका जो गैप सर्टिफिकेट है ये आपके एडमिशन के समय चाहिए, ये आपको काउंसलिंग के समय नहीं चाहिए, तो आप इनको अभी मत बनवाओ, ये आपका बाद में बन जाएगा। देखिए अब की बार जो है ड्राफ्ट नहीं बनना है, आपकी जो फीस कटेगी आपकी ऑनलाइन कटेगी। और देखिए बाकी जो आपका ये है आपकी काउंसलिंग के समय, बाकी इनको छोड़ के जो है सारे के सारे आप डॉक्यूमेंट्स अपने तैयार रखो।
फ्रेंड्स, मैंने देखी आज जो है एक वीडियो पे एक कमेंट्स और देखा कि इसमें जो है एडमिशन बीएड में किस तरीके से होता है। इसमें स्टेट रैंक या जनरल रैंक यानी कि एक होती है, इनके आधार पे होता है या कैटेगरी के आधार पे होता है। देखिए आपकी जो काउंसलिंग होगी वो होगी आपकी स्टेट रैंक यानी कि आपकी जनरल रैंक, इसी के जो माध्यम से जो आपको बुलाया जाएगा। जो आपका एडमिशन होगा वो होगा आपका देखिए कैटेगरी के आधार पे। इसमें जो पहले दिन जो बुलाया जाएगा एक से लेके जो है पंद्रह हज़ार स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, यानी कि आपकी जो काउंसलिंग कराई जाएगी ऑनलाइन आपको किसी भी कैफ़े से आप कर सकते हैं। और जो आपका जो सेकंड फेज में जो आपकी काउंसलिंग होगी वो होगी लगभग पंद्रह हज़ार से लेके जो है लगभग पैंतीस हज़ार तक। देखिए आपकी जो सेकंड फेज तक जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के पूरे चांस होते हैं। देखिए जैसे मैंने बताया था कि आपके जो टॉपर स्टूडेंट होते हैं वो ऑलरेडी जो अच्छी तैयारी कर रहे हैं, देखिए आपका जो टॉपर निकला जो फर्स्ट नंबर पे निकले हैं वो भी पीसीएस की तैयारी यानी कि आपका सिविल की तैयारी कर रहे हैं। तो ये क्यों गवर्नमेंट कॉलेज में ले गए, ये ले गए आपका जो है प्राइवेट कॉलेज में। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वहाँ पे जो है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन जो लेते हैं उनको लगता है कि वहाँ पे जो है वहाँ पे रेगुलर क्लास करनी पड़ती है, तो इसीलिए वो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले।